अंबेडकर के संविधान की धज्जियाँ उड़ा रहे हैं और उनके बच्चों को मार रहे हैं, उनके कानून का मजाक बना रहे हैं। आपने देखा होगा इनके नेताओं को लोग नंगा कर कर के दौड़ा रहे हैं। आज ये अगर ईवीएम मशीन को हटा देते हैं तो मोदी जी का सुपड़ा साफ हो जाएगा पूरे भारत से। हम तो सोच रहे हैं दो तारीख को जब रिजल्ट आएगा ये औंधे मुंह गिरेंगे, ये क्या शक्ल दिखाएंगे इस देश को। मैं तो चाहता हूँ चुनाव ऐसे में रद्द हो जाने चाहिए, बिल्कुल रद्द हो जाने चाहिए। ये बंगाल को लूटने की तैयारी है। क्या हमारी चुनाव आयुक्त इतने कमजोर हैं कि एक स्टेट में आठ चरण में करा रहे हैं? लगता है हिंदुस्तान में मोटी मोटी चीज तो बेच दी है, अब इनकी नजर बंगाल पे है। वो हम दो हमारे दो के चक्कर में पूरा भारत बेच रहे हैं। ये बीजेपी की झंडी नहीं लगा सकते, बीजेपी की मीटिंग नहीं कर, कर सकते, लोग जूता निकाल लेते हैं और आगे दौड़ा दौड़ा के मारते हैं, कपड़े उतार उतार कर, पूरा देश देख रहा है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Ds4 News। मैं हूं आपके साथ नदीम अहमद। इस वक्त हम मौजूद हैं दिल्ली के अंदर, लेकिन देश की सियासत भले दिल्ली से शुरू होती है, लेकिन इस वक्त कोलकाता, पश्चिम बंगाल के अंदर जो कुछ भी चल रहा है उसकी एक बानगी दिल्ली के अंदर भी देखी जा रही है। हमारे साथ खास मेहमान मौजूद हैं जगदीश शर्मा जी, जिनसे आज हम बात करेंगे देश और पश्चिम बंगाल के अंदर राजनीतिक गतिविधियां जिस तरीके से लगातार बदल रही है, लगातार एक के बाद ऐसे बयान आ रहे हैं जो बंगाल की सियासत को और तूफान के तौर पे खड़ा कर रहा है। दूसरी तरफ तो दूसरी तरफ महामारी भी है जिसने एक तरीके से चुनाव को लेकर संदेह पैदा कर दिया है कि क्या चुनाव ही सबसे ज़रूरी है। तो ऐसे तमाम सवाल हैं जिस पर हम आज चर्चा करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया सर हमसे बात करने के लिए। सर, मेरा पहला सवाल यही है कि ममता बनर्जी आज उन्होंने एक बयान दिया है जिसमें उन्होंने कहा है कि अगर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी झूठे साबित होते हैं तो उनको कान पकड़ के माफी मांगनी पड़ेगी। क्या ममता को प्रधानमंत्री के तौर पर नरेंद्र मोदी के लिए ऐसे शब्द का प्रयोग करना चाहिए?
देखिए, ममता जी अपनी जगह ठीक हैं, क्योंकि वो चुनाव में संघर्ष में खड़ी है एक अबला नारी की तरह। जिस तरह से अली बाबा चालीस चोर की तरह इन लोगों ने पूरे देश में जाकर सरकार को घेर लिया है। ये स्टेट के चुनाव में स्टेट के मुद्दे थे, स्टेट के लोगों को लड़ने चाहिए थे। और रही जो माफ़ी मांगने वाली बात, उन्होंने कहा झूठ बोलेंगे तो ये किसी छिपा थोड़ी है, वो तो एक नंबर के झूठे हैं, हर बात झूठ बोलते हैं, जोर जोर की बोलते हैं, वो कहते भी है झूठ बोलो, जोर से बोलो। अब तो उनके सारे लोग झूठ बोल रहे हैं। कहीं ना कहीं जिस तरह की बात करें, दीदी तो गई, दीदी ओ दीदी, ये प्रधानमंत्री के बोलनी है। आज पूरा देश देख रहा है कि हमने प्रधानमंत्री चुना है या बाजीगर या जादूगर या बहरूपिया चुना है। कहीं ना कहीं आज जो हालात है, आपने कहा महामारी के, आज महामारी किसी से छिपी नहीं है। आप देख रहे हैं हर चैनल में बाग पूरा दिखा के प्रधानमंत्री किसी तरह से रैली स्टेज पर आ जाएं, भाषण दें, तो वहाँ से किसी भी चैनल का कैमरा नहीं हटता है। चाहे वो एक घंटा बोलें, चाहे दो घंटा बोलें, चाहे तीन घंटा बोलें, उसे कंटिन्यू दिखाएंगे। और पिछले मैं कुछ दिनों से देख रहा हूँ, जहाँ जहाँ प्रधानमंत्री रैली कर रहे हैं, कहने को कुछ है ही नहीं है। दीदी तो गई, दीदी ओ दीदी, ए दीदी, ये कर क्या रहे हैं? अगर चुनाव लड़ने तो मुद्दे की बात करें ना। जो प्रधानमंत्री ने एक बड़ा झूठ बोला कि मतुआ सरकार उनके लोगों के लिए ऐसा कुछ करा है, सफ़ेद झूठ है।
वो थे नहीं, जब नेता ही नहीं थे, किस टाइम कर दिया उन्होंने उनके लिए? वो तो 20 साल की उम्र में कहते हैं कि जब ये आंदोलन हुआ था तो मैं जेल गया था, जब इंदिरा जी ने पाकिस्तान से बांग्लादेश को बाहर निकाला था तो ये जेल गए थे। समझ में नहीं आता कौन सी जेल में रहे, कहाँ रहे, कहाँ इन्होंने चाय बनाई, कहाँ उन्होंने पढ़ाई करी, कहाँ ये महात्मा रहे, कहाँ ये साधु बने। शुरू से झूठ बोलते हैं, इनका काम झूठ बोलना है। इन्होंने इनके गृह मंत्री ने कहा तो जुमला है, जुमला बोलते हैं, झूठ बोलते हैं। हमारे एक जो राजीव शुक्ला कांग्रेस के भी नेता हैं, उन्होंने इंटरव्यू लिया, पूरा सोशल मीडिया में चल रहा है। हमारे देश के मुखिया ने खुद कहा, मैं तो बारह तक पढ़ा हूँ, स्कूल तक पढ़ा हूँ, इससे आगे पढ़ाई नहीं है। कुल मिला के सवाल यह है झूठ बोलना। प्रधानमंत्री एक नंबर के झूठे आदमी है, किसी से छिपा नहीं। अब तो पूरा देश का विदेशी भी कहते हैं कि झूठ बोलते हैं। घटना बताता हूँ मैं, हमारे प्रधानमंत्री नेपाल गए, वो नेपाल में गए, मैं दस हज़ार करोड़ रुपया दूँगा। फिर उनकी सुषमा स्वराज थी जो, वो गई, मैं दस हज़ार करोड़ दूँगी। सारे नेपाली देख रहे थे दस करोड़ हज़ार करोड़ रुपया आएगा कहाँ, एक रुपया नहीं दिया, वहाँ भी झूठ बोल के आए।
आप प्रधानमंत्री पर आरोप लगा रहे हैं कि वो हर बात झूठ बोलते हैं। अगर वो कहते हैं कि वो बांग्लादेश की आज़ादी के लिए उन्होंने अगर अपना योगदान दिया है तो इसमें गलत क्या है? वो अपने दूसरे देश के साथ रिश्ता तो सुधार रहे हैं ना।
देखिए, झूठ बोलकर रिश्ता सुधारोगे ना, उसका नुकसान ही होगा। अगर उन्होंने वो 20 साल की उम्र में थे, उन्होंने आज़ादी में पता नहीं क्या क्या कर दिया, करा तो इंदिरा गांधी ने था, उसकी जय जयकार बोलनी चाहिए। कहीं मिला के कि देश के प्रधानमंत्री को, देश के मुखिया को, देश के चौकीदार को झूठ नहीं बोलना चाहिए। बस यही यही बात है कि वो झूठ बोलते हैं, जोर जोर के बोलते हैं। प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह भी थे, आप एक झूठ बता दीजिए, काम करते थे, चुप रहते थे, ये काम नहीं करते हैं, जोर की बोलते हैं, झूठ बोलते
अगर अगर वो अगर वो झूठ बोलते हैं, अगर वो काम नहीं करते तो एक के बाद एक दूसरे राज्य में जीत कैसे जाते हैं? अगर वो झूठ बोलते तो फिर कैसे उनको भरोसा होता कि वो 200 से ज़्यादा सीट जो है पश्चिम बंगाल में जीतने वाले हैं?
हैं। देखिए, चुनाव तो हम भी लड़ रहे हैं, हमने तो नहीं कहा हम दो सौ ले आएँगे, सौ ले आएँगे, काम तो हम भी कर रहे हैं। कांग्रेस आज की पार्टी थोड़ी है, इतिहास रहा कांग्रेस का, सत्तर साल देश की सेवा करी है, लोगों ने प्यार दिया है, हमने तो कभी नहीं कहा हम इतने जीत जाएँगे। वो लोग बताते हैं जिनको पता होता है कि हम अब की बार 200 पार, अब की बार 300 पार, क्योंकि ईवीएम मशीन हमारे द्वार, समझ गए ना, ईवीएम मशीन हमारे पास है तो हम कुछ भी बता सकते हैं। जनता वहाँ पूरे देश में कह रहे हैं, बंगाल में जाके कह रहे हैं हम नौकरी देंगे, सोनार बंगला बना देंगे, हम बेरोजगारी ख़त्म कर देंगे, हम महँगाई ख़त्म कर देंगे। कुल मिला के बात यह है, ये झूठ बोलते हैं, जोर जोर के बोलते हैं। भारत भी तो, बंगाल भी तो भारत का ये अंग है, तो भारत में कर नहीं रहे, वहाँ कर देंगे। वहाँ जो सोनार बंगला, मैं तो समझता हूँ कि वहाँ वो चेक कर रहे हैं कि क्या क्या बिकने वाला है। वहाँ रेल रेल का कारखाना है, बड़े बड़े पुल हैं, रोड, ये तो सड़क भी बेचते हैं। पहली बार ऐसा हो रहा है कि रोड भी बिक रहे हैं इनके राज में, हैं। जो जो हमारे ऐतिहासिक इमारतें हैं, लाल किला जैसे गिरवी रख दी हैं, और भी प्लानिंग चल रही है। कुल मिला के मुझे लगता है हिंदुस्तान में मोटी मोटी चीज़ तो बेच दी है, अब इनकी नज़र बंगाल पे है और इनके पीछे कौन है? हम दो हमारे दो। राहुल गांधी ठीक कहते हैं, वो हम दो हमारे दो के चक्कर में पूरा भारत बेच रहे हैं। तो एक हिटलर के बारे में सुनते थे कि वो विकास ऐसा कर दिया, लोग अपनी जान बचाने को विकास समझते थे। तो ये दूसरा दूसरा हिटलर आ गया है इतिहास में। जब 150 साल बाद कहेंगे कि एक हिटलर के बाद दूसरा हिटलर आया था, मोदी नाम का हिटलर, और जिसने बिल्कुल भी हाल करा जो उसने करा है। ये गुरु चेले लगते हैं मेरे को तो कि वापस घूम के फिर आ गए हैं।
अच्छा सर, आसाम के अंदर बीजेपी जब चुनाव लड़ रही थी तो वहाँ पर बीजेपी जो है एनआरसी, सीए के मुद्दे को बिल्कुल नहीं हाथ लगा रही थी, लेकिन कल बीजेपी के जो है पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष और अभी के गृह मंत्री जब दार्जिलिंग में जाते हैं तो वहाँ कहते हैं कि गोरखाओं को एनआरसी, सीए से, एनआरसी से कोई दिक्कत नहीं होगी। तो एनआरसी आखिर है क्या? सिर्फ एक कास्ट को टारगेट करने के लिए चीज़ है?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी कंफ्यूज है, <clears throat> वो खुद ही कंफ्यूज है। मोदी जी कहते हैं एक देश एक चुनाव, एक देश एक कानून, कानून में भी फर्क है, एक देश एक चुनाव में फर्क है। आपने देखा कि छोटे से बंगाल में आठ चरण में चुनाव, ये बंगाल को लूटने की तैयारी है। क्या हमारी चुनाव आयुक्त इतने कमजोर हैं कि एक स्टेट में आठ चरण में करा रहे हैं? पर कारण है घर घर पहुंचाना, गड़बड़ कराना, ये सब मिली भगत हो रही है। और ये जो जनता के विश्वास के साथ खेल रहे हैं, पर देश की जनता समझ चुकी है, पर मजबूरी है, डरी हुई है कि मरना मार दिए ना जाएं, कहीं फंसा नहीं दे जाएं, सब मुंह अपनी मर्जी से चल रहा है। आज ये अगर ईवीएम मशीन को हटा देते हैं तो मोदी जी का सुपड़ा साफ हो जाएगा पूरे भारत से, एक सीट नहीं जीत पाएंगे। और यहाँ ये बात करें दीदी गई, हम तो सोच रहे हैं दो तारीख को जब रिजल्ट आएगा ये औंधे मुंह गिरेंगे, ये क्या शक्ल दिखाएंगे इस देश को? क्या चुनाव ही सब कुछ है? मैं तो चाहता हूँ चुनाव ऐसे में रद्द हो जाने चाहिए, बिल्कुल रद्द हो जाने चाहिए। एक बीजेपी के नेता ने भी कहा है कि पंचायत के चुनाव नहीं होने चाहिए। मैं समर्थन करता हूँ ऐसे आदमी का, क्योंकि हमें देश की जनता से प्यार होना चाहिए, देश के नागरिक से प्यार होना चाहिए। चुनाव तो कभी भी करा लेंगे, हालात ऐसे बद से बदतर हो रहे हैं हर जगह, तो इसे भी जनता को बचाना है। ये सरकार का ही धर्म होता है और सरकार अपने धर्म के रास्ते से भटक गई है।
सरकार जो है एक के बाद एक आप जो आरोप लगा रहे हैं कि महामारी है, लेकिन सरकार ने बहुत सारी चीज़ें दी भी तो है। गरीबों के, के लिए अनाज दिया सरकार ने, फिर से 20 लाख करोड़ जैसे एक बड़ा पैकेज वित्त मंत्री ने खुद ऐलान किया, तो वो चीज़ें आपको क्यों नज़र नहीं आती? क्यों आखिर प्रधानमंत्री के जो है बुराई नज़र आता है? उन्होंने गरीबों तो पैसा भी तो दिया है ना।
जो आप कह रहे हैं ना कि प्रधानमंत्री झूठ बोलते हैं, तो उनके फाइनेंस मिनिस्टर भी झूठ बोलते हो। बीस लाख हजार करोड़ रुपया कहाँ है, किसको दिया है?
और जो ये जो बात कर रहे हैं, ये नरेगा, ये तो सब कांग्रेस की देने देते थे, कांग्रेस भी देती थी, हैं, रोजगार भी देती थी, नरेगा मनेगा में देखा होगा देती थी, पॉलिसी नाम बदल के उन्होंने बदल दिए हैं। ये तो सरकारों के धर्म है, जो गरीबी रेखा से लोग नीचे हैं उनको देना ही है। अब तो पूरा भारत ही गरीबी रेखा से नीचे आ रहा है, काम धंधे व्यापार सभी खत्म हो गए हैं। अब तो कुछ मतलब 10-15 परसेंट लोग हैं जिन पे भारत का पैसा चला गया है, बाकी तो भूखे मर रहे हैं, बच्चे को पढ़ा नहीं पा रहे हैं, हैं, रोटी कमा नहीं पा रहे हैं, रोटी खिला नहीं पा रहे हैं। तो कैसा देश बना दिया इन्होंने, सोचना पड़ेगा। सही मायने में तो इस सरकार को जीतने की एक भूख लगी हुई है कि जीतना है जीतना। भाई जीतना तो उनका काम भी तो करो, जो उनसे वादे करते हो उस वादे पे चुनाव भी तो लड़ो, उस वादे पे चुनाव नहीं लड़ेंगे। पूरे बंगाल के चुनाव में, आसाम के चुनाव में, तमिलनाडु के चुनाव में, पांडिचेरी के चुनाव में विकास नाम की चीज थी गायब है, है ही नहीं है। करा हो तो होगा ना, इन्होंने कुछ काम नहीं करा। अगर थोड़े बहुत काम करे हैं तो वो काम करे जो मनमोहन सिंह के शासनकाल में चल रहे थे, अब पूरे हुए उसके तो उद्घाटन कर दिए हैं। अपने लेवल पे कुछ नहीं करा इन्होंने। करा होता तो इनको ये दीदी दीदी नहीं करना पड़ता, प्रधानमंत्री को घर से भाषण देके चुनाव जीत लेते, क्योंकि देश की जनता समझती कि प्रधानमंत्री अच्छा प्रधानमंत्री है, काम करने वाला है, सच बोलने वाला है। वहाँ गली गली मोहल्ले में धक्के खाने नहीं पड़ते इनको। सही मायने में इन्होंने देश की जनता के लिए जो जो वादे करे थे, एक भी वादा पूरा नहीं करा।
जिस दिन प्रधानमंत्री ने शपथ लिया था प्रधानमंत्री पद की, तो उसी दिन उन्होंने कहा था कि ये सरकार गरीबों के लिए समर्पित है। क्या आपको लगता है कि ये बीजेपी सरकार अंबेडकर की नीतियों को आगे बढ़ा रही है?
आज का आपका मुद्दा मुझे बहुत अच्छा लगा। आपने कहा क्या प्रधानमंत्री ममता ने पूछा झूठ बोलते हैं, हर बात पे झूठे नजर आ रहे हैं। ये संविधान की धज्जियां उड़ा रहे हैं, हमारे भीमराव अंबेडकर के संविधान की धज्जियां उड़ा रहे हैं और उनके बच्चों को मार रहे हैं, उनके कानून का मजाक बना रहे हैं। ये लोग तो हर बात में झूठ बोल रहे हैं। ममता ही नहीं, पूरा देश कहता है ये झूठे हैं, झूठों की सरकार है। ये तो झूठ बोलते हैं, जोर जोर के बोलते हैं, काम नहीं करते हैं, बहकाते हैं, जनता को मूर्ख समझते हैं। पर जनता मूर्ख कब तक बनेगी? अब वो दिन आने वाला है। आपने देखा होगा इनके नेताओं को लोग नंगा कर कर के दौड़ा रहे हैं। करे कोई और भरे कोई, करे हमारे मुखिया, झूठ बोले हमारे मुखिया, झूठ बोले हमारे गृह मंत्री, झूठ बोले बीजेपी के नेता, पर पिट रहे इनके विधायक और इनके जो जमीन पर पब्लिक में गलती से चले जाते हैं। हरियाणा में और मैं, मैं समझता हूँ राजस्थान में और पंजाब में ये बीजेपी की झंडी नहीं लगा सकते, बीजेपी की मीटिंग नहीं कर, कर सकते। लोग जूता निकाल लेते हैं और आगे दौड़ा दौड़ा के मारते हैं, कपड़े उतार उतार कर, पूरा देश देख रहा है। तो करे कोई भरे कोई, और मैं समझता हूँ ये हालात पूरे देश में बहुत जल्दी होने वाले हैं।
अच्छा, राहुल गांधी की एक जीत हो गई, लगता है कि एक बार फिर से रफाल मामला जो है सुप्रीम कोर्ट में जज ने एक्सेप्ट कर लिया सुनवाई के लिए। क्या आपको लगता है कि मोदी सरकार एक बार फिर से राफेल पर घिर जाएगी या फिर से सुप्रीम कोर्ट जो है आपकी दलीलों को खारिज कर देगा जैसे पिछली बार किया था?
देखिए, राहुल गांधी ने जो भी मुद्दा उठाया, आप कोई भी मुद्दा उठा लिए, राहुल गांधी ने टाइम से बता दिया कोरोना आ रहा है, ये ट्रंप को झूला झुलाते रहे। राहुल गांधी ने बता दिया कि देश की जीएसटी जीडीपी गिर रही है, आज देश के हालात किसे छिपे नहीं, सब व्यापार खत्म हो गए हैं। राहुल गांधी ने कहा व्यापार खत्म होगा, महँगाई बढ़ रही है और चौकीदार चोर है। खूब कहा, चिल्ला चिल्ला कर कहा, शेर का बच्चा डरा नहीं। राजीव गांधी का बेटा है, इंदिरा गांधी का पोता है, सोनिया गांधी का बेटा डरा नहीं, इस चोर से नहीं डरा। कहता रहा चौकीदार चोर है और देश की जनता भी समझ रही है चोर है। इन्होंने तो जजों को भी डराकर ब्लैकमेल कर कर अपने पाले में खड़ा कर लिया है। जब चीफ जस्टिस जैसे को मेंबर ऑफ पार्लियामेंट ये बीजेपी का बना देंगे तो देश में कानून रह कहाँ जाएगा। बड़ा बड़ी बात होगी कि जो राफेल का मुद्दा दोबारा सुप्रीम कोर्ट सुन रहा है, और मैं से सुप्रीम कोर्ट को कहता हूं डरे ना, पूरा देश आपके साथ है। आपने देख लिया, आपका धर्म है इस देश को बचाना, क्योंकि राफेल में चोरी हुई है, चोरी हुई है और पूरा देश लुट रहा है। इनको सजा देना आप ही का काम है।
बहुत बहुत शुक्रिया सर हमसे बात करने के लिए। तो ये थे जगदीश शर्मा जो लगातार देश के अंदर चल रही राजनीतिक गतिविधियों पर हमसे बात कर रहे थे और लगातार जो है अब वो मसले दोबारा उठ रहे हैं जो जो लगता था कि वो ख़त्म हो गए हैं, उनमें राफेल मुद्दा था जो अब सुनवाई के लिए जा चुका है। यानी देखना होगा कि सुप्रीम कोर्ट क्या फैसला देता है और दूसरी तरफ 2 मई का इंतजार रहेगा ताकि बंगाल के चुनाव में आखिर क्या आएगा नतीजे, ये तो बंगाल की जनता 2 मई को ही तय करेगी। तो ऐसे में हम लगातार बने हुए हैं इन खबरों पर, लगातार हम अपने जो है लोगों से राय लेते रहेंगे, आपको बताते रहेंगे। आप यूं ही देखते रहिए DS4 News। धन्यवाद।